विश हिंदू परिशत की युवा शाखा बजरंग दल के तत्वाधान में परती वर्ष की बाते इस वर्ष भी आयोध्या में शहीदों कार सेवकों की याद में धतीची रक्त दान शिविर का आयोजन जिला अस्पताल के बलड बैंक पर किया गया जिसमें 65 लोगों ने पंज दाताओं को प्रमाड पत्र भी दिया गया गोरापोर न्यूस से बात करते वे बजरंग दल के गोर अच्छा प्रांत के सह संयोजक दूर्गेश तिरपाटी और प्रोफेसर अजय कुमार शुकला ने कहा 30 सक्टूबर और 2 नमंबर को अयवध्या में निहत्यकार्शे होकोग को गोली मार करके सहित कर दिया गया था उनकी याद में बजरंग दल पूरे भारत वर्स में 30 समंबर और 2 अक्टूबर को रक्तदान सिवीर का आयोजन करता है इसी क्रब में आज गोरकपुर महानगर में रक्तदान सिवीर का आयोजन किया गया है अभी तक सुबह से 25 यूनिट रक्तदान हो चुका है और हम लोग का लक्ष 100 यूनिट का है बजंगदल ये सारा रक्त सीमा पर तैनात अपने सिपाहियों गरीबों और ऐसे असायों को डोनेट करता है जिनके आगे पीछे कोई पूछने वाला नहीं रहता है बजंगदल प्रतिवर्स ऐसे रक्तदान सिवीर का आयोजन करता है और उसी क्रम में इस वर्स भी यहां पर आयोजन किया गया है मेरा मानना है कि रक्तदान जितने दान होते हैं उसमें सबसे बड़ा दान माना जाता है आज 30 अक्टूबर को यहां जिला अस्पताल के बलड बैंक में एक रक्तदान शिवीर का आयोजन हुआ है और मुख्यू देश ऐसे शिवरों का होता है कि जो जरूरत मंद है उनको जरूरत पढ़ने पर समय पर बलड दिया जा सके और इसके साथी साथ जो रक्त वीर होते हैं जो बलड डोनेट करने वाले होते हैं उनके भी एक स्वास्त की जांच हो जाती है पराता साथे दस बजे से ये लगातार चल रहा है रभी तक 25-100 लोगों का टार्गेट है कि होगा और मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरीके के जो सिविर होते हैं उनसे समाज में बड़ा अच्छा संदेश जाता है कि जरूरत मंदों के लिए समाज में दूसरे लोग खड़े होगे